तो तो अ lectures आज कि इस वीडियो में हम सर्दी में इस्त्माल होने वाला room heater त्यार करने वाले हैं जो कि friends आप लोग markets से room heater लाते हो उससे काफी अच्छा room heater हम घर पर ही बनाने वाले हैं जो कि काफी कम बजट में वनेगा तो फ्रेंसे इसको हमने सिर्फ ओनले 30 रुपए में ही तैयार किया है तो चलिए इसे हमने कैसे बनाया है उसको हम यहां पर आज किस वीडियो में देखने वाले हैं तो अभी तक आपने माय चाहँ का सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लेस कर लीजे और करते हैं वीडियो स्टाट तो यहां पर फ्रेंस हमें के खाली जगह पर इस तरीके से जो है इट की साहता से पीट लेंगे उस जमीन को और यहां पर हम एक लकड़ी ले रहे हैं तो प्र प्रेंस हम इस कर द्राइबर की मदद से कड़्े को तयार करेंगे तो यहां पर मैं चाको की मदद से मिट्टी को निकाल ले रहा हूं तो अभी फ्रेंस यहां पर हम एक लगड़ी लेंगे और इसका हम दो टुकड़ा इसमें से कट कर लेंगे तो यहां पर हम तोड़ लेते हैं इसको हाथ से ही तो अभी फ्रेंस यहां पर हम बेकार न्यूज पेपर लेंगे और इसको हम इस गड़े में अच्छी तरीके से फिट कर लेंगे तो यहां पर हम इसको अच्छी तरीके से फिट कर लिया हैं और यहां पर अब हम इस लगड़ी को जो है नुकीला कर लेंगे तो अब हम इसको 1.5 इंज की दूरी पर यहां पर गाड़ देंगे ठीक है तो यहां पर आपको भी इसे 1.5 इंज की दूरी पर गाड़ना है तो आपको इस बात को नोट करके रख लेना है तो यहां पर फ्रेंस आपको कोई सा भी वर्तन ले लेना है तो फ्रेंस इसको लेने के बाद हम लेंगे यहाँ पर होडलेक्स का डिबा तो यह फ्रेंस होडलेक्स नहीं है इसमें इसमें हमने सफेद बाल रखा है तो आप इसे ले ले जीगा और इसमें फ्रेंस आपको सेमेंट मिलाना है तो इसमें सेमेंट मिलाके आपको इसका पेस्ट तयार कर लेना है तो यहाँ पर हमने लगभग सेमेंट को मिक्स कर लिया है तो अभी हम इसमें पानी को डाल दे रहे हैं और अभी हम इसको चम्मस की मदद से इसको मिक्स कर लेंगे तो यहां पर हमारा जो पेस्ट है वो बनकर लगभग तयार हो चुका है तो चलिए तो अभी प्रेंस यहां पर हम जाड़ो की दो इस्टेक निकाल लेंगे और हम इसको गड़े के साइच के बराबर ही तोड लेंगे तोड़ने के बाद हम इसको इसमें लगा देंगे दोनों तरफ उसके बाद हम इसमें जो है मसाला जो हमने बनाया है उसको हम इसमें इस गड़े में भर देंगे भर देने के बाद हमें इसे पूरा तयार कर लेना है तो चलिए हम इसको तयार कर लेते हैं तो आपको फ्रेंस इसे तयार कर लेने के बाद आपको इसे दो दिन के लिए रग देना है सूखने के लिए तब ही जो है बढ़िया तरीके से बन जाएगा तो यहां पर हमारा सूख चुका है और हम इसको यहां पर इस गड़े में से निकाल लेते हैं तो अब हम यहां पर प्रेंस हम निकाल लेंगे तो चलिए इसको थोड़ा फास्ट करते हैं तो अभी प्रेंस इसमें से हमने लकड़ी को निकाल लिया है और अभी दोनों तरफ यह आप देख सकते हो यह धारदार बना हुआ है तो इसको हम प्लास्ट की मदद से इस तरीके से तोड़ देंगे और यहां पर हम इसको बढ़िया तरीके से बना लेंगे तो दोनों तरफ हम प्लास्ट की मदद से इसको अच्छी तरीके से ठीक कर लेंगे तो अभी प्रेंस हम इस सेंट पेपर की मदद से इस पत्थर पर जो है इस तरीके से घिसाई कर लेंगे और यहाँ पर हम नाइक्रो एर बैठाने के लिए इस तरीके से जो है बना रहे हैं तो आपको भी इसे कुछी सी तरीके से बनाना है तो अभी फ्रेंस यहाँ पर हमने कट इस पर लगा दिया है आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से तो आपको भी यहाँ पर कुछ इस तरीके से इस पर कट लगाना है तो यहाँ पर हम दू लकड़ी लेंगे तो इसकी मोटाई फ्रेंस दो सेंटीमीटर है यहां पर आप लोग देख सकते हो तो अभी चलिए फ्रेंस अब इस लकड़ी की चोड़ाई की बारे में बात कर लेते हैं तो फ्रेंस इसकी लंबाई और चोड़ाई दोनों सेम ही है यानि कि यह वर्ग आकार है तो फ्रेंस यह 9 cm वर्ग आकार आपको एक टुकड़ा कट कर लेना है तो फ्रेंस यहां पर आप लोग देख सकते हो बीच में मैंने मार्किंग की है तो यहां पर मैं आपको दिखा देना चाहता हूँ यहां पर 5 cm की दूरी पर आपको भी इसको बीच में से इस तरीके से मार्किंग कर लेनी है और यहां पर यह जो हमारा पत्थल है इसको हम यहां पर इस तरीके से जो है लगाएंगे तो इसी के अकोर्डिंग हमने यहां पर इसकी मार्किंग की है तो मार्किंग हमने कर लिया है तो इसको हमें थोड़ा गोल आकार में कट करना होगा तो कुछ इस तरीके से आप देख सकते हो तो यहाँ पर आपको भी कुछ इसी तरीके से जो है लकड़ी पर मार्किंग करनी होगी और इसको मार्किंग करने के बाद हमें इस तरीके से कट कर तो अभी फ्रंस यहां पर हमें इस तरीकी के लकड़ी की पट्री लेंगे January offers और अभी इसको चयार है इस पर रखकर और अब हम सबसे पहले मार्किंग से इस पाले का तो यहां पर हमने मार्किंग कर लिया है और इस तरब भी हम मार्किंग कर लेंगे से इसी तरीके से तो यहां पर हमने मार्किंग कर लिया है और अभी हम इस पत्थर को निकाल लिये हैं तो चलिए भी हम इन दोनों को साइड में करते हैं और हम इसकी कटिंग देख कर इस तरीके से मार्किंग करके और इसकी कटिंग कर लेनी है तो कटिंग पूरी होने के बाद यह आपको इस तरीके से एक सीट कट कर लेनी है तो यहां पर यह सभी पार्ट मैंने इस कनेस्तर में से कट किया है तो आपको सभी का माप लेकर इसको कट करना है तो आप अपने ल एबजोग करेगा यह जो कनस्तर है यह हीट हमारी जो निकलेगी उसमें से वो हीट को एबजोग कर लेगा तो इसलिए हम यहाँ पर दोगिल का इसमाल करेंगे कर दो दो दोन बहु कर दोग सतया है राणाओारी तुनतरिर ट्रोग करेंग मन पन दोग denkाश्ड़ कर दोग you गिल्दिए मन इसमाँ अल्साह कर दो गजास औरिटवाथ, ज सदोंते हुआ पहला हुआ तो अब प्राइब कर दो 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 तो अब फ्रेंस यहां पर हमने इसको complete कर लिया है यहां पर हमने heat absorb करने के लिए यहां पर कनस्तर को भी लगा दिया है तो चलिए अब इसको यहां पर रख देते हैं तो यहां पर हम लेंगे नाइक्रोम वायर तो फ्रेंस यह आपको 25-30 रुपए के आसपास में मिल जाएगा तो आपको इसे फ्रेंस लोकल मार्केट से ले लेना है तो फ्रेंस इसके साथ हमें दो नट बोल्ट और दो कनेक्टिंग रोड देखने को मिल जाता है तो यहां पर हम इस पत्फल को फिर से इसमें लगा लेते हैं उसके बाद हम इस नाइक्रोम वायर को इस नट बोल्ट से जो है अच्छी तरीकी से टाइट कर लेंगे दूजे लिए हम फुटा फट से इसको करते हैं उसके बाद हैं तो अभी आप यहां पर देख सकते हो इसका connection हमने कर लिया है तो आपको भी कुछ इसी तरीके से इसका connection करना है और यहां पर हमने जो नाइकर वायर है इसको हमने तार की मदश से अच्छी तरीके से बान दिया है और यहां पर हमने एंसुलेटर कवर का इस्तमाल किया है तो भी फ्रेंस यहां पर हमें एक छोटा सा लकड़ी का टुकुडा लेंगे है कि साज कमने कड़ कर लिया था पहले ही तो मैं रखता और इसके ऊपर से हमने जो पती का इस्तुमाल है उसको अपर लगा कर तड कर लाँ गोगे अप आपको भी कुछ इसी त मिलसी तरीके पती फें इहां है फट्व के आफ कर देदे है intervenaj तो यहां पर फ्रेंज से इसको हमने कंप्लेट कर लिया तो फ्रेंज यहां पर हम खिरकी पर इस्तमाल होने वाली जाली लेंगे और इसको हमने यहां पर कट कर लिया है इसके साइज का तो इसको हम इसके ऊपर लगाएंगे कुछ ही इस तरीके से तो यहां पर हमने copper का wire ले लिया है और इसके एक cone पर हम यहां पर इस तरीके से बांध लेंगे तो बांध लेने के बाद हमें दूसरे cone पर भी इसी तरीके से बांधा है बांध कर इसको हम अच्छी तरीके से खीच कर लेंगे इस जाली को तो इसी तरीके से पूरा हमें complete कर लेना है इसको जिस तरीके से कपड़े से ले जाते हैं तो यहां पर हमने इस room होटर को पूरा complete कर लिया है तो यहां पर आप लोग देख सकते हो इसकी मैंने connection कर दी है करफिव वायर हमने यहां पर इस्तिमाल किया है तो प्रेंस इस वायर को हमने खुला इसलिए रखा था कि आपको वीडियो फ्यक ना लगे तो चलिए इसको यहां पर रख देते हैं तो अब हम इसके connection को कर लेते हैं तो यहां पर हम simply इसको इसमें लगा देंगे तो यह हमारा लग चुका है तो चलिए आप करते हैं पावर ओन यहां से ही तो प्रैंज यहां पर आप देख सकते हो मैं इसको टच कर रहा हूं यहां पर कोई भी 600 वे उस्ट क lleva रह यह हैं कुछी देर में हमारा एकड़ जो है वो ऊपर हो चुका है और यहां पर इसकी फीट वह निकलनी श्टार्ण हो गई है तो इसकी जो हीट है वो काफी तीर्ज है और इसको मैं यहां पर टच भी कर रहा हूं तो यहां पर इसका इसमें वगएर लगने का कोई भी चांस नहीं है तो अभी हमने इसकी टेस्टिंग के दौरान आपने बात जरूर नोटिस की होगी तो प्रेंस मैं आपको बता ज़ता हूं तो फ्रेंस आप सोच रहे होंगे कि यह जो हमने दोनों तरफ लकड़ी का इस्तमाल किया है यह लकड़ी जल सकती है इसकी हीट की वज़ा से तो फ्रेंस ऐसा बिल्कुल भी नहीं होने वाला है कि अगर आपने वीडियो स्किप नहीं करी होगी तो आपको पता होगा यहां होगा है और हम दोन नीचे जो इस लकड़ी में ट्छ नहीं। फ्रेंस इसमें जो होगेरे डिंटो दो इसे नहीं हो जाएंगी ठीकर यह कनास्तर जो है अपने ऊपर जो है इस question कर लेगा और इसको Feels तो प्रेंस अगर आप इसे बनाते हो तो जिन बातों को मैंने आपको बताया है उसको आपको ध्यान में रखकर बनाना है ताभी जाके आपका यह जो प्रोडक्ट है वह बहुत ही अच्छे से वर्क करेगा तो काफी लाइफ टाइम तक यह आपका प्रोडक्ट जो है वो चले आप इसको आराम से घर पर बना सकते हूं बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट है आज के लिए बस इतना ही फ्रेंस मिलते हैं किसी और यूजफूल वीडियो में तो अभी तक आपने माय चाहतो सकतका नहीं किया है तो कर लिजे और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक जरू